फिल्मी चाची की चैट।
हेलो जी, हेलो, ये डर्टी नॉटी फेलोज आ चुकी हूँ मैं आपकी फिल्मी चाची लेके एक और चाची नु साथ में। और ये चाची कोई और नहीं, ये वो चाची है जो आईपीएल के चाचा की होने वाली चाची है। वैसे बात तुम समझ ही गए हो, मैं बात कर रही हूँ Sushmita Sen के बारे में, जिसका नाम पीछे जुड़ा था ललित मोदी के साथ में। ललित मोदी, आईपीएल, सब समझ ही गए होगे तुम हैं। वैसे बात ऐसी है कि Sushmita Sen जो है वो कई सारे बॉयफ्रेंड्स बना चुकी है और एक एक करके उनसे दोस्ती भी तोड़ चुकी है। अब देखो, Sushmita Sen बड़े खुले ख्यालातों वाली चाची है। कहते हैं कि बेचारी लाइफ में जिसे कहते हैं नो कॉम्प्रोमाइज़ लाइफ जीती है, ज़िंदगी में खुश रहती है और एक ही बात फॉलो करती है कि ज़िंदगी में कोई भी परफेक्ट नहीं है और ऐसे में आप गलतियां करते हो तो उसके लिए आपको दुख नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि हर इंसान गलती करता है। वैसे चाची की फिलासफी तो बहुत ही ग्रेट है, लेकिन लोग बड़े ही परेशान हुए जब लोगों को पता चला कि Sushmita Sen ललित चाचा की चाची बनने वाली है। तो फिर बात ऐसी हुई कि जब लोगों ने ये पता चला तो लोग समझे कि अब क्या होगा बताओ, Sushmita Sen का पुराना जो बॉयफ्रेंड है Rohman Shawl, उसके बारे उसका क्या होगा बताओ। लेकिन खैर Sushmita Sen और ललित मोदी की खबरें आई गई, बड़ी बातें बनी, अभी फ़िलहाल थोड़ी शांति है। लेकिन Sushmita Sen की ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें, बातें आई और गईं। और पता है, एक बार Sushmita Sen का नाम फेमस सिंगर Ricky Martin के साथ भी जुड़ा था। ये बात उस ज़माने की है जब Sushmita Sen मिस यूनिवर्स बनी थी। उस दौरान Ricky Martin के साथ नज़दीकियां काफ़ी बढ़ गई थी, तो लोगों ने ये समझा कि Ricky Martin और Sushmita Sen जो है वो कपल हो गए हैं, दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। तो बड़ी खबरें फैली, लेकिन उसके बाद लोगों के मुंह पे एक ज़बरदस्त तमाचा सा पा गया जब लोगों ने ये पता चला कि Ricky Martin तो गे है। और फिर जब ये बात लोगों के सामने आई तो फिर लोगों को लगा कि देखो जब खबरें बनती हैं तो कैसी कैसी बनती हैं। और उसके बाद Sushmita Sen ने भी बताया, साल 2018 में डीएनए को एक इंटरव्यू दिया था, उसमें बताया कि मैं तो हमेशा से उनको जानती थी कि वो गे हैं, और ये बताने में कि हम गे हैं बड़ी ही हिम्मत होनी चाहिए, जो हिम्मत Ricky Martin में है, और वो बड़ा ही फैंटास्टिक सा इंसान है।
और इतनी हिम्मत वाला इंसान है कि देखो उसने किस तरह से ये बातें एक्सेप्ट करी। Ricky Martin इतना बड़ा म्यूज़िक इंडस्ट्री का नाम है, पॉप सिंगर है, मेरा मतलब है कि पॉप सिंगर है, वो मुंह से निकल जाता है वैसे, पर ये है कि बड़ा ही जाना माना नाम है। Sushmita Sen के साथ नाम जुड़ा, लोगों ने फटाक से कंट्रोवर्सी बना दी कि दोनों का अफेयर चल रहा है, लेकिन बात तो कुछ और ही निकली। लेकिन अब देखो ललित मोदी के साथ नाम जुड़ा है, क्या पता ये भी खबर कुछ और आगे निकले। क्या कह सकते हो तुम भाई, हम तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन जिस तरह से Sushmita Sen के बॉयफ्रेंड्स बदलते रहते हैं और ललित मोदी ने देखो रिवील किया कि भाई ऐसा है, मैं रिलेशनशिप में हूँ Sushmita Sen की, तो कुछ खास बात इस बारे में आई नहीं। न जाने कब कोई और ही खबर निकल के आ जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन अगर तुमको कुछ दिल में बात लगती है, ये खबर झूठी भी हो सकती है, तो मैनू कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताना। फिलहाल मैं चली और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेनी है मैनू। Okay bye bye. <laughs>
Video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पेज को लाइक कीजिए और bollywoodbullshit फैमिली के साथ इसी तरह से जुड़ते चले जाइए।